सर हम लोग गोल तो सेट कर लेते हैं लेकिन उस गोल को कभी अचीव नहीं कर पाते हैं। अगर यही सवाल आपके मन के अंदर भी घुसता है दोस्तों तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JR Talks में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो में हम बात कर रहे होंगे वो है how to work on your goal. आपके गोल पे आपको किस तरह से ध्यान देना है ताकि आप जो भी गोल बनाओगे उसको आप अचीव कर सको। तो आज कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आपको मैं देने वाला हूं जो कि हर एक स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे उतना ही हेल्पफुल होगा जितना कि कोई बड़े लोगों के लिए होगा। तो इन शॉर्ट मैं बोलूं तो ये दोनों जो कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स होते हैं, चाहे आप स्टूडेंट टेंथ स्टैंडर्ड के बिलो हो, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बिलो हो, चाहे आप ग्रेजुएशन स्टूडेंट हो, चाहे आप लाइफ में बहुत ही आगे क्यों ना बढ़ गए हो, आप जॉब क्यों ना कर रहे हो, तो ये वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहली बात, गोल सेट करना is your number one priority. ठीक है, मैं हमेशा से बोलता हूं, बहुत बार मैंने लाइव सेशन लिया है, बहुत बार मैंने वीडियोस भी बनाए, तो उसमें मैंने एक टर्म हमेशा बोला हूं, that is set your goal. जब तक आप अपना गोल को डिफाइन नहीं करोगे, एक एक आपका गोल होगा नहीं लाइफ में कि मुझे ये चीज़ लाइफ में अचीव करना है, इतना मैं एज का हो जाऊंगा तो मुझे ये अचीव करना है, ये टाइम पे मुझे ये अचीव करना है, तब तक आप अपने लाइफ में कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। ये चीज़ ध्यान में रखना। तो नंबर वन क्राइटेरिया यही है दोस्तों कि आपको अपना एक गोल डिटरमाइन करना है, एक गोल को सेट कर देना है। अब जो गोल होते हैं दोस्तों वो दो तरीके के होते हैं। यहाँ पे कौन से दो तरीके के होते हैं? एक होता है आपका शॉर्ट टर्म गोल एंड दूसरा जो होता है वो होता है लॉन्ग टर्म गोल। तो दोनों चीज मैं बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं बात करूंगा गोल की। अब गोल चाहे शॉर्ट टर्म हो चाहे लॉन्ग टर्म हो, आपको सबसे पहले स्टेप में करना है उस गोल को राइट डाउन। एक डायरी मेंटेन कर लो। हमेशा से बोलता हूं, जैसे मैंने अपने एक पर्सनल डायरी मेंटेन की हुई है, आप लोग एक नोटबुक ले सकते हो, एक डायरी ले सकते हो, कुछ आपके पास ब्रोचर्स है वो ले सकते हो। एक अच्छे से हैंडराइटिंग में आप उसको लिखो कि यार फॉर एग्जांपल 2021 चल रहा है तो आप टॉप पे लिख सकते हो गोल फॉर 2021। तो आपका जो भी है, for example short term goal है, कुछ चीजें आपको दो महीने में अचीव करनी है। लेट सपोज आप टेंथ में हो, आपके दो महीने के बाद बोर्ड एग्जाम्स आने वाले हैं, तो आपको 90% अचीव करना है, तो आप लिख सकते हो कि I have to score 90% marks in my board examination. तो ये कब पॉसिबल होगा? ये दो महीने के अंदर पॉसिबल होगा। तो ये आपका शॉर्ट गोल है। लॉन्ग टर्म क्या है कि मैं एटलीस्ट 25 एज का जब हो जाऊंगा तो मेरे पास ये वाली घर होनी चाहिए, ये वाली कार होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आप डिफाइन कर सकते हो। तो ये आपका क्या बताएगा कि आपको एक याद रहेगा कि मुझे ये गोल इतने टाइम में अचीव करना है, ये गोल इतने टाइम में अचीव करना है। क्योंकि होता यूजुअली क्या है दोस्तों, पता है क्या कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, गोल बना लेते हैं अपने मन में कि यार मैं ये करूंगा, मुझे 90% मार्क्स लाने हैं, मुझे ये काम करना है, मुझे वो काम करना है, लेकिन एक दिन के बाद इंसान वो चीज़ भूल जाता है, क्योंकि ह्यूमन हैज़ the ability कि वो ज़्यादातर चीज़ों को याद नहीं रखता, जो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो याद रखता है, बाकी की चीज़ें भूल जाती है। तो हो सकता है आपने कुछ गोल सेट किया हो, लेकिन हो सकता है उसके अलावा और कुछ गोल आपके साथ चल रहे होंगे, तो वो आप भूल जाओगे, या तो वैनिश हो जाएगा, या तो उसके लिए आप आलस हो जाओगे, ठीक है ना, लेजी बन जाओगे आप, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको अपना गोल सेट करना है और उसको लिख देना है। Write it down in your diary. आप अभी से मेरा वीडियो देखने के बाद वो गोल आपका जो भी होगा उसको लिखो।
दो टाइप में लिखना है। एक तो आपको शॉर्ट टर्म गोल लिखना है कि हाँ मुझे ये दो महीने में, चार महीने में जब भी आपको अचीव करना है उसका डेट लिख दो सामने, मुझे इतने टाइम में उसको अचीव करना है। और एक लॉन्ग टर्म गोल का अलग से बना लो कि मुझे इतने इतने एज होने के बाद मुझे इस चीज को अचीव करना है। और रोज उस डायरी को आप सुबह जैसे ही उठोगे उसको खोल के देखोगे, क्योंकि जैसे ही आप उसको खोलोगे, पन्ने को पलटोगे कि उसमें लिखा हुआ पाओगे कि यार मुझे दो महीने के बाद तो नाइंटी परसेंट स्कोर करना था, तो मैं क्या कर रहा हूं, अभी तक मैंने पढ़ाई नहीं की है, मुझे पढ़ाई करनी होगी। तो इससे आपको खुद ब खुद मोटिवेशन मिलेगा, सेल्फ मोटिवेशन मिलेगा। और मैं एक चीज हमेशा बोलता हूं दोस्तों, जो इंसान सेल्फ मोटिवेटेड होता है ना वो दुनिया को जीत सकता है, वो चांद को भी छू सकता है, इतना याद रख लेना ये चीज। और जो इंसान खुद से मोटिवेट नहीं हो सकता उसको हम कितने भी मोटिवेट करने की कोशिश कर ले दोस्तों, वो कभी मोटिवेट नहीं होगा। दो मिनट के लिए होगा, पांच मिनट के लिए होगा, फिर भूल जाएगा, फिर अपने काम में बिजी हो जाएगा और ऐसे ही जिंदगी उसकी चलती रहेगी। तो ये ध्यान में रखना। तो नंबर वन पॉइंट मैंने रखा है कि अपने गोल्स को राइट करो। उसके बाद आप अपना खुद का डेली गोल्स बना सकते हो। ये तो मैंने शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल जो लिखना है आपको वो आपको करना है। सेकंड इंपॉर्टेंट ये भी है कि आपको डेली गोल्स भी लिखने हैं, क्योंकि क्या होता है daily goals in the sense, आपको गोल्स का मतलब यहां पे है कि आपका जो डेली वर्क है। फॉर एग्जाम्पल आप स्टडी करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि मुझे एक दिन में कितनी पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो आपको पता है कि मुझे एक लेसन आज साइंस का पढ़ना है, एक चैप्टर मैथ्स का कंप्लीट करना है, एक प्रैक्टिस सेट मुझे सॉल्व करना है, एक एसे लिखना है। तो उसको लिखो यार, सुबह उठते ही लिखो। वो डायरी जो आपने मेंटेन किया था उसको लिखो। लिखने से क्या होगा कि जैसे आप लिख दोगे, फॉर एग्जांपल दोपहर में आप जब अपना काम वगैरह जो भी होगा, फॉर एग्जांपल घर का कुछ काम है उसको निपटा के आप बैठे और आपने सोचा यार मुझे क्या क्या करना था, तो वो टाइम पे आपको याद नहीं आता कि आपको क्या क्या करना था। लेकिन आपने अगर लिखा होगा ना तो आपको डेफिनेटली याद आ जाएगा कि यार ये काम करना है, ये काम हो गया है, टिक कर लो, हो गया है तो उसको टिक मार्क कर लो, चेक मार्क कर लो, क्योंकि वो चीज़ हो चुका है। जो चीज़ नहीं हुआ है अभी ये चीज़ मैं करने जा रहा हूं, इसको फटाफट से कंप्लीट करूंगा। तो ये दोनों चीज़ आप करके तो देखो दोस्तों, लाइफ में आगे बढ़ गए ना तो दोस्तों मुझे याद करना, ये आपसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, तो प्लीज ये चीज फॉलो करो। तीसरा ये है कि आपको अपनी तरफ से एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ेगा। गोल बहुत लोग बना देते हैं लेकिन उसके ऊपर एफर्ट जो डालना चाहिए वो नहीं डालते हैं, इसके लिए वो गोल उनका कभी अचीव नहीं होता। जो मुझे कंप्लेंट्स आते हैं कि सर आपके मोटिवेट करने की वजह से हम मोटिवेट तो हो गए, लेकिन कुछ गोल्स हम सेट करते हैं लेकिन वो हमसे अचीव नहीं हो पा रहा है। क्यों नहीं हो पा रहा है यार? एफर्ट्स तो डालो। आप अगर बोलोगे कि मुझे ये चीज़ करना है और आप आराम से सोफे पर बैठे हुए हो, आप अपने बेड पर लेटे हुए हो और आप बुक को हाथ नहीं लगा रहे, तो वो चीज़ कैसे अचीव हो पाएगी? अगर आपको यूपीएससी एग्जाम्स क्लियर करने हैं, आईएएस ऑफिसर बनना है दोस्तों, तो कैसे क्लियर करोगे? दिन में बारह बारह तेरह तेरह घंटे पढ़ने होते हैं, नहीं पढ़ोगे तो पीछे रह जाओगे लाइफ में दोस्तों, ये चीज ध्यान में रखना। तो make some extra efforts, this is my third point. और एक चीज यहां पे बोलना चाहूंगा जो कि सबसे इंपॉर्टेंट ये है, cut your relaxing hour. Relaxing hour क्या होता है? जो टाइम आप आराम करने के लिए लेते हो। मैं स्लीपिंग आवर्स की बात नहीं कर रहा हूं, स्लीपिंग आवर इज मैंडेटरी, मैं खुद फॉलो करता हूं उस चीज को। At least seven to eight hours का स्लीप एक एडल्ट ह्यूमन बीइंग को चाहिए होता है। तो आप अगर सात से आठ घंटा सोते हो तो वेल एंड गुड है, आप अगर अपनी इच्छा के हिसाब से एक घंटे और कम करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट मेरे हिसाब से सात से आठ घंटा is a very good sleep. लेकिन उसके अलावा जो आप दिन में आराम करते हो, यार चलो यार बहुत थक गया आज एक डेढ़ घंटा आराम कर लेता हूँ, दोपहर में सो जाता हूँ, कुछ वीडियो गेम्स खेल लेता हूँ, मूवीज देख लेता हूँ, क्यों कर रहे हो यार, कुछ मिलने वाला है क्या इससे? ठीक है, दिमाग जब आपका फ्रस्ट्रेट होगा, जब आपको ऐसा लगेगा कि यार मुझे ब्रेक की जरूरत है, तो 15 minutes break is very much. 15 minutes break जो होता है बहुत ज़्यादा होता है। मैं अपने लाइफ में जब कुछ प्रिपरेशन करता था तो प-, 15 मिनट से ज़्यादा ब्रेक लेता नहीं था, क्योंकि इंसान को अगर कुछ चीज़ से जब दिमाग थक जाता है तो 15 मिनट का जब ब्रेक ले लेता है ना वो, अब 15 मिनट में वो आपके ऊपर है कि आप क्या कर रहे हो, लाइक टीवी देख रहे हो, कार्टून देख रहे हो। मैं तो कार्टून्स वगैरह देखता था तो माइंड फ्रेश हो जाता था। तो मैं आपको एक रा-, राय दे रहा हूँ, जस्ट अपना एग्जाम्पल देके, तो आप अ, अपना जो रिलैक्स करने का जो टाइम है, जो फालतू के वेस्ट करने का टाइम है, उसको कट करके उसमें एक्स्ट्रा एफर्ट डालोगे तो आपका गोल जो होगा वो जल्दी अचीव होगा। और इससे आपको अपने आप ये चीज़ कंसिस्टेंसी करोगे ना, एक दिन करोगे एक घंटा एक दिन में बचा रहे हो, दो दिन में दो घंटा होगा, ऐसे करते करते आप सोचो एक महीने के अंदर 30 घंटा बचाओगे, और 30 घंटे में आप चाहे तो क्या कर सकते हो, 30 घंटा बहुत होता है। 30 hours is very like big, मतलब क्या बोलूं मैं उसको, मतलब 30 आवर्स में आप क्या नहीं कर सकते यार, बचा के तो देखो, कंसिस्टेंसी इसी का तो नाम है, ये करके देखो। तो ये था मेरा चौथा पॉइंट कि आपका जो रिलैक्सिंग आवर है उसको कट कर लो और अपना जो एफर्ट्स है वो उसमें डालो ताकि आपका प्रोडक्टिविटी जो है वो बढ़ सके। And last but not the least, यहाँ पे पांचवा पॉइंट जो मैंने रखा है, बीट योर ओन रिकॉर्ड। ठीक है, जो आपका प्रीवियस रिकॉर्ड था कि आपने एक चैप्टर 2 घंटे में कंप्लीट किया, यार मैं क्यों नहीं 2 घंटे में कंप्लीट कर सकता तो 1 घंटे में क्यों नहीं हो सकता है। कुछ चैप्टर्स बड़े होते हैं, मैं सबकी बात नहीं करूंगा। एंड चैप्टर्स में बार-बार क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं कुछ स्टूडेंट्स को टारगेट करता हूं हमेशा, लेकिन इसके अलावा भी अपने लाइफ में आपका कुछ गोल होगा कि मुझे ये काम करना है, 2 घंटे में होगा तो क्यों ना यार थोड़ा और एफर्ट लगाया जाए कि वो 1.5 घंटे में हो जाए, ताकि आपका जो हाफ एन आवर है वो बच सके और वो आधा घंटा आप कहीं और लगाओगे तो वो ज़्यादा प्रोडक्टिविटी देगा। तो अपना रिकॉर्ड आप खुद बीट करो और खुद के नज़र में आप हीरो बन जाओगे, ये चीज़ फॉलो करो दोस्तों। इसी के साथ आज का इस सेशन को मैं समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि ये जो पांचों पॉइंट्स है ये आपके गोल को अचीव करने में हेल्प करेगी दोस्तों, और फिर आपका कंप्लेन नहीं आना चाहिए कि सर हमारा जो गोल है वो अचीव नहीं कर पा रहा है। ये पांचों पॉइंट अगर आप फॉलो करते हो डेफिनेटली एक दिन ऐसा आएगा, और हर एक चीज़ को पेशेंस की जरूरत होती है दोस्तों। तो एक दिन में कभी कोई राजा नहीं बनता, एक दिन में किसी का गोल अचीव नहीं होता, याद रख लेना दोस्तों ये बात। और अगर आप इसी प्रकार मेहनत करोगे, कंसिस्टेंसी के साथ अपने गोल पे ध्यान दोगे, तो definitely you will achieve your goal in whatever time you want. ठीक है, तो इसी के साथ हमारा आज का सेशन समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं हर एक चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं हमारे अगले सेशन में, जल्दी मिलेंगे। जो भी आपका टॉपिक्स होगा आप हमें कमेंट करके बता सकते हो कि नेक्स्ट टॉपिक आपको किसके ऊपर चाहिए, तो हम फटाफट से उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो बस ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर कर देना। एंड चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन भी मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you and good bye.